माता वैष्णो देवी भवन में मची भगदड़ में बारह श्रद्धालुओं की मौत हो गई है। हताहतों की संख्या बढ़ने की आशंका है। जम्मू कश्मीर के डीजीपी दिलबाग ने बताया कि इस भगदड़ में बारह लोगों की मौत हो गई है और तेरह लोग घायल हुए हैं। भगदड़ का मामला सामान्य होने के बाद वैष्णो देवी की यात्रा दोबारा शुरू कर दी गई है। डीजीपी दिलबाग सिंह ने अस्पताल में भर्ती लोगों से मिलने के बाद प्रेस से बात की, जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि उधर किसी तरह का भ्रम हुआ होगा, जिससे कुछ प्रतिक्रिया हुई होगी। वहां मौजूद लोगों के अनुसार कुछ क्रॉस मूवमेंट था, जिसके कारण कुछ टकराव हुआ या कुछ बहसबाजी हुई होगी। सभी चीज़ें देखी जा रही है। ज़्यादातर मौतें दम घुटने और लोगों के आपस में टकराने से हुई है। घायलों को अस्पताल ले जाने में समय नहीं गंवाया गया। छः लोगों को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है और अन्य चार लोग भी डिस्चार्ज के लिए तैयार हैं और अन्य चार को कुछ और दिन अस्पताल में भर्ती रहने की आवश्यकता होगी। श्राइन बोर्ड ने अपने बयान में कहा है कि हादसे में बारह श्रद्धालुओं की मौत हुई है और पंद्रह श्रद्धालु घायल हो गए हैं। सरकार ने तीन सदस्यों की टीम को उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए हैं, जिसकी अध्यक्षता प्रिंसिपल सेक्रेटरी होम करेंगे और उनके अलावा एडीजीपी जम्मू जोन और डिविजनल कमिश्नर जम्मू इसके सदस्य होंगे। हादसे को लेकर श्राइन बोर्ड ने बयान जारी किया। इस बयान में कहा गया है कि रात करीब दो बजकर पंद्रह मिनट पर वैष्णो देवी भवन के गेट नंबर तीन के पास भगदड़ मची। श्राइन बोर्ड के अधिकारियों, पुलिस और जिला प्रशासन द्वारा तुरंत राहत कार्य शुरू किया गया। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल ने भी माता वैष्णो देवी पर हुई भगदड़ को लेकर शोक व्यक्त किया है। उन्होंने कहा है कि संवेदना और प्रार्थना मृतकों और घायलों के परिवार के साथ है। मैंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से बात की है, उन्हें हालात के बारे में पूरी जानकारी दी है। प्रधानमंत्री ने हर तरह की मदद का आश्वासन दिया है। सभी मृतकों के परिजनों को 10 लाख रुपए का मुआवजा और सभी घायलों को दो दो लाख रुपए दिए जाएंगे। घायलों के इलाज का खर्च श्राइन बोर्ड वहन करेगा।
सबसे पहले तो मैं माता वैष्णो देवी परिसर में हुए दुखद हादसे पर शोक व्यक्त करता हूं। जिन लोगों ने भगदड़ में अपनों को खोया है, जो लोग घायल हुए हैं, मेरी संवेदनाएं उनके साथ है। केंद्र सरकार, जम्मू कश्मीर प्रशासन उसके लगातार संपर्क में है। मेरी लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी से भी बात हुई है। राहत के काम का, घायल के उपचारों का पूरा ध्यान रखा जा रहा है।